एकता के अपकमिंग मेगा शो नागिन फाइफ के लिए चारों तरफ गॉसिप गर्म है कौन करेगा मेल लीट यह इस वक्ट टीवी इंडेस्ट्री का बहुत बड़ा सवाल है इस सवाल के जवाब में कई सारे नाम है जैसे की सुर्भी चांदना, क्रिस्टल इसूजा, लेकिन इस नागिन फाइफ में मेल लीट की पोटेंशन लिस्ट में अगर कोई सबसे टॉप पर है तो वो है हिना खान, जी हाँ दरसल नागिन फाइफ और हिना खान की पांच कूबियों की जोड़ी कुछ ऐसे जमाने वाली हैं जिससे यह लगता है कि एक सर्प्राइज ग लगत तो इना खान नहीं नया पर लगाई थी, कमोलिका के रोल में हिना ऐसी च्छाय थी कि बस पूछे ही मतौट। शो से एक्सिट करने का फैसला गिया तो शो की टी आरपी एक बार फिर से डूबने लगी यानि कुल मिलाकर हीना तगली टी आरपी की सबरदस्त गैरेंटी है ऐसी में एक ता अपने नागिन 5 जैसे पड़े प्रोजेक्ट में हीना पर हिद दाव लगाना चाहेंगी दूसरी बाल हीना ने बनाया है खुद को नागिन फिट विट जी हाँ ऐना ने लॉग्टाउन का फायदा आठा कर खुद को एकदम नागिन फिट बना लिया है दरसल में हीना ने खूब सारी एकसेसाइज और वरकाउट करके अपनी फिजर और फिगर को किसी नागिन जैसा ही कर लिया है रमसालन की दिनों में भी हीना ने अपने वर्काउट नहीं रोकी और इसी का नतीचा है कि अब हीना प्रॉडली फ्लैट एप्स केरी करती है आपको पता दें कि वैसे भी नागिन शो के लिए एक्टर का फिजिकल फिट होना काफी जरूरी है और हीना इस मामले में एक काफी अवल है तीसरी बात हीना की जबरदस्ट फैन फॉलॉइंग जी हाँ हीना की फैन फॉलॉइंग इस वक्त अपने शबाप पर है अगर पॉप्लरिटी के मामले में उन्हें इस वक्त की नमबर वन एक्टरुस कहा जाए तो गलत नहीं होगा ये हीना की popularity का ही कमाल है कि वो एक सार tv शो, फिल्में और web series भी कर रहे हैं और उनके fans उन्हें तीनों ही platform पर खुब पसंद कर रहे हैं ऐसे कम ही टिवी actors के साथ होता है कि उनकी web series भी उतने ही popular हो लिहाजा एक था हीना खान की इस audience appeal को नागिन 5 में in cash करना चाहेगी पहने हुए किसी बहु की तरह नज़र आती थी इस स्टीरियोट्राइब को तोड़ना असान नहीं था इना ने अपने टालेंट के इस संभव से काम को भी संभव कर दिखाया है आज लोग हिना की पुरानी अक्ष्रा वाली इमेज को पूरी तरह भूल चुके हैं हिना खान की नए इमेज एक सबरदस्त एक्ट्रिस की है जो किसी भी तरह के रोल को बखू भी पुल आफ कर सकती है यही वज़े है कि नागिन फाइव के में लीड के लिए अक्ष्रा एक परफेट फिट नज़र आती है और पांचवी बात नागिन फाइव होने वाला है मेगा शू अलग होने वाली है ऐसे मेगा शू को एक मेगा एक्टर चाहिये ही चभी और इसलिए नागिन फाइव के फैंस का भी ह मानना है कि इना नागिन फाइव में पूरी तरफ फिट हो दी है आप क्या सोचते हैं इस पारे में नागिन फाइव के में लीड में आप ही हिना खांध को ही देखना चाहते हैं या फिर आपके दिमाग में कोई और दूसरा एक्टर घुम रहा है क्या सोचते हैं आप जरूर शेयर कीजिए अपने ओपीनियन हमारे साथ